अस्सलाम वालेकुम and welcome back to the course. आज हमारे पास जो है वो डे 19 है। आपने इसमें ये करना है, codanics डॉट कॉम पे जाना है। codanics डॉट कॉम पे जाने के बाद आपने codanics के होम पे क्लिक करना है, यानी कि इस वेबसाइट पे जिसका डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दे दिया। कोर्सेज़ पे क्लिक करना है और यहाँ पे कोर्सेज़ में क्लिक करने के बाद six months of AI in data science mentorship program पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपने डे 19 पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे तीन लेक्चर्स अपलोड कर दिए हैं। आपने इन तीन के तीन लेक्चर्स को बारी बारी देख के प्रैक्टिस करना है। और जो मैंने कल आपको बताया था डे 18 के अंदर अपनी असाइनमेंट्स कंप्लीट करनी है आपने डे 21 तक, वो आपने सेंड करनी है। अगर आप इसको बाद में देख रहे हैं और ये डेज ऑलरेडी गुजर चुके हैं अक्टूबर के, so you have to complete this project by yourself. और करने के बाद आपने डिस्कॉर्ड के जो हमारा सर्वर है वहाँ पे इसे अपलोड करना है। डिस्कॉर्ड के सर्वर के लिए आपको ऑलरेडी मैंने लिंक जो है वो स्टार्ट में डिफरेंट वीडियोस के अंदर बता दिया मैं। सो पहला हमारे पास लेक्चर होगा use of AI for fast paced EDA analysis. Second one is big data sets for EDA practice. The third one is complete EDA on Apple App Store data set. तो ये तीन exploratory data analysis की इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपने देखनी है। This is part of day 19 और डे 19 का मतलब है इन्हें आज ही आपने करना है। आप आज का काम कल पे मत छोड़िएगा वरना आप बहुत पीछे रह जाएंगे। Take care, keep working and keep exploring. अल्लाह निगहबान।